सेंटीमीटर से परिचय, भाग दो introduction to centimetre part two. आज हम जानेंगे कि स्केल अलग अलग तरह के होते हैं और अलग अलग लंबाई की वस्तुओं को नापने के लिए अलग अलग स्केल का इस्तेमाल किया जाता है।
नमस्ते अंकल।
नमस्ते वंदना।
पापा, हमें आपसे कुछ जानना है।
बताइए क्या जानना है आप लोगों को?
कल हम अपनी गुड़िया की लंबाई नाप रहे थे। लंबाई नापने के लिए हमने सेंटीमीटर का प्रयोग किया।
लेकिन हमारे पास जो स्केल था वो सिर्फ़ पंद्रह सेंटीमीटर का ही था।
तो हमको ये जानना है कि अगर 15 सेंटीमीटर से ज़्यादा लंबाई नापनी हो तो कैसे नापेंगे? क्या 15 सेंटीमीटर से लंबा स्केल भी आता है?
हाँ आता है और मेरे पास है भी। आप अपने कमरे में जाइए, मैं वहीं पर लेकर आता हूँ। स्केल से आपके खिलौने भी नाप लेंगे। देखिए, मेरे पास ये तीन स्केल हैं।
ये वाला स्केल तो हमारे पास भी है।
हाँ, और इसी स्केल से कल हमने अपनी अपनी गुड़िया को नापा था।
हम्म, इस स्केल से ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह सेंटीमीटर लंबाई की चीज़ों को नापा जा सकता है। अब इस स्केल को देखिए और बताइए कि इस स्केल से आप कितनी लंबी चीज़ों को नाप सकते हैं।
पापा, इसमें तो तीस सेंटीमीटर तक का निशान लगा हुआ है।
इसका मतलब ये हुआ कि इससे 30 सेंटीमीटर तक की लंबी वस्तुओं को नाप सकते हैं।
बिल्कुल सही।
चलो ना, अपने अपने खिलौनों को नापते हैं।
मैं अपने खिलौने जिराफ की लंबाई नापूँगी।
अब देखते हैं इसकी लंबाई क्या है। तुम्हारा जिराफ तो 25 सेंटीमीटर लंबा है। अब मैं अपने बियर की लंबाई नापूँगी।
अब देखते हैं इसकी लंबाई क्या है। तुम्हारा बेयर तो 20 सेंटीमीटर लंबा है।
क्या आप लोग बता सकते हो कि बेयर जिराफ से कितना छोटा है?
हाँ अंकल, हम जिराफ की लंबाई में से बेयर की लंबाई को घटा देंगे।
जिराफ की लंबाई है 25 सेंटीमीटर और बेर की लंबाई है 20 सेंटीमीटर।
25 सेंटीमीटर में से 20 सेंटीमीटर घटाया तो 5 सेंटीमीटर बचेगा।
इसका मतलब हुआ कि जिराफ बेर से 5 सेंटीमीटर ज़्यादा लंबा है।
आप लोगों ने बिल्कुल सही बताया।
पर पापा, अगर हमें 30 सेंटीमीटर से ज़्यादा लंबा कुछ नापना हो तो कैसे नापेंगे?
उसके लिए हम इस स्केल का प्रयोग करेंगे।
लेकिन अंकल, ये स्केल तो बहुत छोटा है।
नहीं, यह स्केल बहुत लंबा है, इतना लंबा कि आप दोनों की लंबाई भी इससे नापी जा सकती है।
हमारी लंबाई इस स्केल से कैसे?
इस स्केल को प्रयोग करने के लिए आपको इसके बाहर लगा हुआ यह हैंडल पकड़कर खींचना होता है। इस हैंडल को खींचने से स्केल बाहर निकल आता है और इस स्केल से हम लंबाई नाप सकते हैं।
अंकल, फिर हमारी लंबाई बताइए ना।
जरूर, आप दोनों दीवार के पास खड़ी हो जाओ। नेहा, आपकी लंबाई है 138 सेंटीमीटर और वंदना, आपकी लंबाई है 140 सेंटीमीटर।
ये स्केल तो बहुत अच्छा है। इससे हम बहुत लंबी लंबी चीज़ें भी नाप सकते हैं।
क्या हम ये स्केल ले सकते हैं? हम इसे और भी चीज़ों की लंबाई नापेंगे।
क्यों नहीं, आप इस स्केल को अपने पास रख सकते हो।
आज हमने तीन तरह के स्केल देखे जो लंबाई नापने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं और वस्तुओं की लंबाई के अनुसार उनको नापने के लिए अलग-अलग स्केल का प्रयोग किया जाता है।